उम्मीद दो हज़ार बीस नए साल से आशान्वित है naugachia के लोग। वर्ष दो हज़ार उन्नीस को पीछे छोड़कर नववर्ष दो हज़ार बीस दस्तक दे चुका है। पिछले वर्ष कई तरह के विकास कार्य जरूर हुए, लेकिन बड़े मुद्दों को मुकाम नहीं मिला। लेकिन नववर्ष आगमन होते ही लोगों के सपनों में एक बार फिर से पंख लग गए हैं। अगर सब कुछ ठीक रहा तो दो हज़ार बीस naugachia के लिए निश्चित रूप से ऐतिहासिक साबित होगा। आइए डालते हैं naugachia के सपनों और उम्मीदों पर एक नजर। दो हज़ार उन्नीस को naugachia भीषण जाम के लिए जरूर याद रखेगा। एक सामाजिक संस्था के सर्वे के अनुसार विक्रमशिला सेतु पर पिछले तीन सौ पैंसठ दिनों में एक सौ इक्कीस दिन तक भयानक जाम रहा। इतना ही नहीं, जाम से naugachia बाजार, नारायणपुर बाजार, naugachia अनुमंडलीय क्षेत्र, राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच इकतीस सहित कई अन्य सड़क भी कराता रहा। साल दो हज़ार बीस में लोगों को उम्मीद है कि विक्रमशिला सेतु के समानांतर पुल निर्माण कार्य शुरू होगा और जाम से निपटने के लिए तत्कालिक वैकल्पिक व्यवस्था की जाएगी। दूसरी तरफ naugachia बाजार सहित अनुमंडल के दूसरे बाजारों में भी जाम ना लगे, इसके लिए ठोस पहल किया जाएगा। दो हज़ार बीस में बहु दो हज़ार बीस में बहुप्रतीक्षित बिहपुर बीरपुर एन एच एक सौ छह का कार्य शुरू होने की उम्मीद है। इन दिनों मधेपुरा और naugachia में भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। मालूम हो कि यह सड़क बन जाने के बाद मध्य बिहार का जुड़ाव कोसी सीमांचल होते हुए सीधे पड़ोसी देश नेपाल से हो जाएगा। naugachia के लिए नदियां एक तरफ वरदान है तो दूसरी तरफ यह श्राप भी है। दो हज़ार बीस में जहानवी चौक से इस्माइलपुर नरकटिया से ननकार तक गंगा नदी पर बहुप्रतीक्षित योजना से बांध निर्माण होना है, जिससे बड़ी आबादी को बाढ़ और कटाव से सुरक्षा मिलने की संभावना है। naugachia के लोगों का मानना है कि naugachia पूर्ण जिला बनने का पूरा हक रखता है। इस मुद्दे पर naugachia के सभी राजनीतिक दल और सामाजिक संगठन एकमत हैं। दो हज़ार बीस में इस दिशा में सकारात्मक पहल होने की उम्मीद है। आइए एक नजर इधर भी। naugachia के स्वास्थ्य व्यवस्था में जहां भरपूर सुधार की संभावना है, naugachia अनुमंडलीय अस्पताल में एक सौ ए एन एम का प्रशिक्षण केंद्र का निर्माण होना है। naugachia की बेटियों के लिए मील का पत्थर साबित होगा। naugachia स्टेशन के पश्चिम केबिन पर बन रहे सड़क रेलवे ब्रिज का निर्माण कार्य, naugachia रेलवे के पूर्वी केबिन पर बन रहे सड़क रेलवे ब्रिज का निर्माण कार्य इस वर्ष पूरा हो जाने की उम्मीद है। कटरिया से बटेश्वर स्थान रेलवे लाइन के लिए केंद्र सरकार से मंजूरी की संभावना है। वहीं ज्योतिष शास्त्री पंडित ललित झा ने बताया कि नए वर्ष की शुरुआत बुधवार को हो रहा है। इस हिसाब से इस वर्ष का राजा बुध होगा और प्रथम संक्रांति मंगलवार को पड़ रहा है। इस कारण इस वर्ष का मंत्री मंगल होंगे। यह वर्ष सत्ता पक्ष के लोगों और जनता के लिए काफी बेहतर होगा। दूसरी तरफ प्राकृतिक और आर्थिक स्थिति भी सुखद रहने की संभावना है। जनवरी के अंतिम सप्ताह में ही बाजार में तेजी आने की संभावना है, तो दूसरी तरफ महंगाई पर भी लगाम लगेगा। दो हज़ार बीस का स्वामी बुध है, इस हिसाब से यह वर्ष महिलाओं के अनुकूल होगा। दो हज़ार उन्नीस में कम हुआ अपराध का ग्राफ। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में naugachia में अपराध के ग्राफ में कमी आई है। सड़क हादसे में भी दो हज़ार अठारह की तुलना में कम हादसे हुए हैं, लेकिन दुस्साहसिक घटनाओं ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में लोगों को भयभीत किया। naugachia के प्रचलित आपराधिक ट्रेंड में कमी आई है। संगठित अपराध लगभग समाप्ति की ओर है। ऐसे में देखा जा रहा है कि वैसे अपराधी वारदात को अंजाम दे रहे हैं जो जमानत पर छूटे हैं। खासकर जिला परिषद गौरव राय के भाई सोनू राय की हत्या के बाद naugachia का नाम एक बार फिर से खराब हुआ। जानकार कहते हैं कि naugachia पुलिस को अपना सफाई बेहतर करना होगा और पुलिसिंग को ज्यादा तीक्ष्ण करने की आवश्यकता है। दो हज़ार बीस में लोगों को उम्मीद है कि पहले से बेहतर पुलिसिंग होगी और आम लोगों के बीच पुलिसिंग का दोस्ताना और ज्यादा बढ़ेगा। ये था एक विशेष रिपोर्ट GS NEWS के मुख्य संपादक ऋषभ मिश्रा कृष्णा के कलम से।